Good morning students. This is another revision video of chapter one of class seven civics. Already इससे पहले वाले वीडियो में हमने काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स डिस्कस किए हैं, जैसे कि we had discussed about types of governments. जैसे हमने देखा था dictatorship, monarchy, constitutional monarchy and the most important one democracy. और हमने देखा डेमोक्रेसी कैसे डिफरेंट डिफरेंट है बाकी गवर्नमेंट से, और ये एक बेटर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है जिसमें लोगों के पास गवर्नमेंट को कुछ कहने का, गवर्नमेंट को चूज़ करने का राइट होता है, जिसको हमने नाम दिया है यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज, जिसमें अगर कोई पर्सन 18 इयर्स प्लस का एज हो जाए तो वो इंडिया में वोटिंग राइट्स को मिलते हैं। वो अपनी पसंद के लोग, पसंद के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं इलेक्शंस में, उनको हम वोट दे सकते हैं। सो, आज हम डिस्कस करेंगे कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के जो इस चैप्टर को समझने में आपको बहुत हेल्प करेगी। So let's start this video. देखो स्टूडेंट्स, आज ये तो हम डिस्कस कर चुके हैं कि डेमोक्रेसी एक बेटर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, लेकिन दुनिया में बहुत सारी ऐसी कंट्रीज़ हैं जिनका पॉपुलेशन बहुत कम है and there are various countries whose population is very high. For example, एक छोटी सी कंट्री मान लो है Switzerland, and there is a country like India. This both countries have a differences in their population. तो अगर गवर्नमेंट हमको बनानी है तो कहीं कहीं पे देखा गया है कि लोग डायरेक्टली ही चूज़ कर लेते हैं अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को, या गवर्नमेंट के किसी डिसीजन में वो डायरेक्टली अपनी बात को रख सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे पॉपुलेशन काफ़ी कम होता है। लेकिन इंडिया जैसे कंट्री में जहाँ पॉपुलेशन मोर देन हंड्रेड करोड़ है, क्या ये पॉसिबल है कि हम हर एक इंडिविजुअल से पूछ पूछ कर गवर्नमेंट काम कर पाएगी? ये बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। गवर्नमेंट सबकी बातों को एक बार में नहीं सुन सकती है। तो इसके लिए क्या किया गया, एक सिस्टम अपनाया गया इलेक्शन का। इलेक्शन में जो लोग खड़े होते हैं दे आर कॉल्ड रिप्रेजेंटेटिव्स, और अगर उनको मेजॉरिटी मिलती है या वो इलेक्शन जीतते हैं तो उनको वो ख़ास एरिया जहाँ से वो बिलोंग करते हैं, जहाँ से उन्होंने इलेक्शन लड़ा है, उस एरिया को डेवलप करने का मौका मिलता है और साथ ही साथ उनको मौका मिलता है गवर्नमेंट को बनाने का, चाहे वो लोकल गवर्नमेंट हो, स्टेट गवर्नमेंट हो या फिर हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट हो, जिसको हम यूनियन गवर्नमेंट भी बोलते हैं। हमारे पास स्टूडेंट्स आपको याद होना चाहिए कि we have three tier system. Governance का थ्री टीयर सिस्टम है। एक ऐसी गवर्नमेंट है जो पूरी कंट्री की देखभाल करती है, जिसको हम बोलते हैं यूनियन गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट। एक गवर्नमेंट होती है स्टेट्स में और एक गवर्नमेंट होती है जो हमारे लोकल प्रॉब्लम्स को, लोकल इश्यूज़ को सॉल्व करती है, जैसे जिला परिषद, ग्राम पंचायत वगैरह, जो हमने लेटर चैप्टर्स में पढ़ा है इसके बारे में। सो, आज हम लोग सीखेंगे कि डेमोक्रेसी जो बेटर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, कैसे इसमें कुछ इंपॉर्टेंट इसके जो फीचर्स हैं जो इसको खास बनाते हैं With respect to other with respect to other types of government in the world. So आज वर्ल्ड में हर जगह डेमोक्रेसी नहीं है, लेकिन मैक्सिमम कंट्रीज आज डेमोक्रेसी की ओर जा रहे हैं और डेमोक्रेसी को अडॉप्ट कर रहे हैं, क्योंकि ये एक बहुत बेटर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। यहाँ पे जो गवर्नमेंट होती है they are responsible government, they have they are accountable government, they have to answer. आपको पता होगा कि जब भी इंडिया में कुछ भी होता है तो even the prime minister of India has to answer in parliament. Parliament वो प्लेस है जो लॉज बनाती है, जहाँ पर डिस्कशंस होते हैं। इंडिया के के रिलेटेड किसी भी टॉपिक को, किसी भी इंसिडेंट को वहाँ पर डिस्कस किया जाता है। अगर आज कोविड नाइन्टीन है, अगर कोरोना वायरस फैला हुआ है, तो जब भी पार्लियामेंट का सेशन होगा स्टूडेंट्स, तो वहाँ पे जो अपोजिशन पार्टीज़ हैं वो गवर्नमेंट से क्वेश्चन पूछेंगी कि आपने बताइए, आपने हम लोगों को बचाने के लिए, कंट्री को बचाने के लिए क्या-क्या उपाय किए हैं, क्या-क्या स्टेप्स आपने लिया है, and what are the steps that you are going to take in future. इसलिए डेमोक्रेसी अच्छी है, क्योंकि यहाँ पे किसी को भी एब्सोल्यूट राइट नहीं है, कोई भी अपनी मर्जी से काम नहीं कर सकता है। अगर वो काम करेगा तो उसके ऊपर जिम्मेवारी होती है कि उनको किसी को बताना होगा, रिस्पॉन्सिबल बनना होगा और उनको आंसर देना पड़ता है पार्लियामेंट में। सो स्टूडेंट्स, अब हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट थ्रस्ट के बारे में। It means we are going to discuss some special features about democracy which makes it special and a better form of government. So so students will start with constitution. Constitution means संविधान। It is a book written by our, uh, uh, written by our great, uh, great persons like Doctor B R Ambedkar and lot of other persons were involved, जिन्होंने एक बुक लिखी जिसमें लॉज कैसे इस कंट्री को गवर्न किया जाएगा वो सारा चीज़ें मेंशन है। तो कॉन्स्टिट्यूशन जो है एक ख़ास फीचर है डेमोक्रेसी का, जो इसको बिल्कुल अलग बनाती है from any other form of governance in India और any part of the world. Here the citizens and the government have to follow certain basic rules. यहाँ पर क्या है, इवन the government को भी बेसिक रूल्स को फॉलो करना पड़ता है। दुनिया में स्टूडेंट्स ऐसे बहुत सारी कंट्रीज है जहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन है, लेकिन कहीं कोई कंट्री ऐसी भी है जहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन तो है लेकिन वो रिटर्न फॉर्म में नहीं है। जैसे हमारा ब्रिटेन, ब्रिटेन में भी कॉन्स्टिट्यूशन है और हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वह बहुत हद तक इंस्पायर्ड है, इन्फ्लुएंस्ड है from the constitution of Britain, but Britain में रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है। लेकिन इंडिया एक ऐसी कंट्री है जिसका जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो वर्ल्ड में सबसे बड़ा है, सबसे लेंथिएस्ट है। We are having the lengthiest constitution in the world.
और डेमोक्रेटिक कंट्री है, India is a democratic country because here people have right to choose their representatives और द गवर्नमेंट. तो इस तरह से आप देख सकते हो कि कॉन्स्टिट्यूशन एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इंडिया के गवर्नेंस, गवर्नेंस में, ठीक है। सो इस तरह से क्या है, जो गवर्नमेंट है वो कभी भी अपनी पावर को मिसयूज नहीं कर सकती है। और ये जो डेमोक्रेसी में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि कॉन्स्टिट्यूशन होने की वजह से यहाँ पे लोगों के पास एक इंपॉर्टेंट रोल है कि they, they can use their brain, they can use their rights to form a responsible government. So people have a vital role of people in decision making. हमारे यहाँ जो भी डिसीजन मेकिंग होती है उसमें जो भी लोग हैं उनको हमने चूज़ करके भेजा है, तो उनका इम्पोर्टेंट रोल होता है डिसीजन मेकिंग में। लोग ना सिर्फ इन लोगों को चूज कर सकते हैं बल्कि they can also express their opinions and have a say in it. अगर आपको गवर्नमेंट की कोई चीज़ अच्छी नहीं लग रही है तो आप विथ, आप अपनी आवाज़ को, अपनी बातों को गवर्नमेंट तक पहुंचा सकते हैं। तभी स्टूडेंट्स आपको पढ़ाया गया है राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट। आप किसी भी टॉपिक पे, किसी भी, अ, चीज़ों पे आप इंफॉर्मेशन ले सकते हैं from the government and you can ask them to, uh, uh, provide you all the important information regarding this, ताकि आप अवेयर हो सके और अपने राइट्स का ढंग से इस्तेमाल कर सके। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैंने हमेशा आपको वीडियोस में डिस्कस किया है कि जो हमारा डेमोक्रेसी है वो डेमोक्रेसी डिपेंड करती है दो इंपॉर्टेंट, अ, अ, चीज़ों पे, that is equality and rule of law. आपको पता है कि democracy stands on the, democracy stands on the basic principle of equality. Equality का मतलब है we all are equal in the eyes of law. जो भी रूल्स रेगुलेशंस हैं, कॉन्स्टिट्यूशन, वो सबके लिए सेम एप्लीकेबल है, चाहे वो प्रेसिडेंट हो या प्रेसिडेंट का सन हो या एक कॉमन फार्मर हो, सबके लिए रूल्स जो है रेगुलेशन बिल्कुल सेम है। इसलिए कहा गया we, we, we are the people जो रिस्पॉन्सिबल हैं एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट के लिए। So equality and the rule of law. Rule of law करने का मतलब यहाँ पे नो, नन ऑफ अस, कोई भी, none of us is above the law. हमारे यहाँ जो भी रूल्स रेगुलेशंस हैं उससे ऊपर कोई भी नहीं है। हमारी जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, जो सबसे सुप्रीम चीज़ है, दैट इज़ आवर कॉन्स्टिट्यूशन। तो स्टूडेंट्स आज हमने डिस्कस जो किया कैसे vital role of people in decision making and why equality and rule of law is important and why it is important to understand and what are the important features of democracy like constitution. So next video में हम लोग डिस्कस करेंगे कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में। उससे पहले आपको इस चैप्टर्स को ढंग से एक बार पढ़ लेना है and you have to prepare questions for your doubt classes. Thank you.